अच्छा इसके बाद आने वाला टेबल का क्या नाम होगा हमारे वीडियो का टेबल का नाम है हमारा वीडियो पहली फिल्ड जो होगी इसमें वी आइडि यानि के वीडियो आइडि इसमें हमारे पास होगी वो फिल्ड नई रखा था नाम आगी पीछे कर सकते जो फरق नहीं परता ने इसका क्या नाम होगा वीडियो नेम नहीं वीडियो नेम नहीं, टाइटल, ठीक है, टाइटल इमेज, अच्छा मजीद, और बताएं, हाँ, टाइटल इमेज, डिस्क्रिप्शन, अच्छा, लेंक आगया, आपके पास या, इमबैड कोड आगया, टीक है, उसके बाद, डेट टाइम, बस, इंटीजर रहेंगे, ये वारचार, टाइटल, इमेज का नाम, डिस्क्रिप्शन, वारचार, लेंक, वारचार, डेट टाइम, जाएगा, टाइम स्टैम, टीक है, देट टाइम की टाइब क्या देंगे आप लोग, टाइम स्टैम, डेट टाइम भी दे सकते हैं टाइम स्टैम भी दे सकते हैं दोनों दे सकते हैं मैं टाइम स्टैम दे रहा हूँ जे हां अचा अलेवन पच्छिस टाइटल टाइटल की लहन मैं थोड़ी सी बढ़ा रहा हूँ पचास, टाइटल इमेज, बड़ी उद्दाम हो सकता है पिच्चर का, डिस्क्रिप्शन, और लिंक, अच्छा, और इसको क्या करेंगे हम लोग, इंजेक्स करेंगे, ठीक है, और इसको, सेफ कर देंगे, ठीक है, टाइम स्टैम के अंदर हम लोग कोई लेंड डिफाइन नहीं करते हैं, अब इसका हमने क्या बनाना है, इसका भी रिलेशन बनेगा, इसका रिलेशन कैसी होगा कि, सब कैटेगरी आईडी, सब कैटेगरी आईडी, ठीक है, उसके बाद और मजीद टेबल आपके, कमेंट्स, ठीक है, कमेंट्स से पहले बनाओ, टेबल यूजर का, ठीक है, यूजर का टेबल बनेगा और यूजर के टेबल में, सबसे पहले हम क्या चीज़ जालेंगे, यूजर की आईडी, उसके बाद यूजर की आईडि के बाद यूजर का नेम पासवर्ट पासवर्ट के बाद उसका इमेल पहले इमेल कर लें इमेल पासवर्ट उसके बाद फून ठीक है वार्चार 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 अच्छा एक रह गई यूजर है ना हाँ साई ठीक है 11 नेम पाद पाद पासवर्ट पासवर्ट हम लोग इसका जो है क्या कहते हैं MD5 में देंगे 32 गरेक्टर लेगा तो 32 से 36 36 या 40 कर लेता हूँ मैं इसका और फून के लिए मैं इसके बाद इसके बाद सेकेंड टेबल हमारे पास इसका होगा कमेंट्स का कमेंट्स में जो सबसे पहले चीज़ होगी वो कमेंट्स की आइडी सी आइडी तो नहीं दे सकते ना इसको आइडी दे देंगे कमेंट्स की आइडी होगई उसके बाद वी आइडी होगई यानिके केस पर उसने ये किया है उसके बाद सेकेंड हमारे पास यूजर आइडी नहीं के यू आइडी होगई ठीक है उसके बाद हमारे पास स्टेटस उसके बाद हमारे पास date time comment तो लिखा नहीं status हाँ status भी होगा और comment तो हमने लिखा नहीं कि comment का data होगा क्या ठीक है एक और इसे field का इजाफा कर ले कि उसके बकाइदा comment होंगे क्या ठीक है और फिर date time time stamp comment वारचार status वारचार यह सब आपकी ही होगा length status comment date time में लेंद नहीं डिफाइन करेंगे हमने क्या बना लिया इसको ठीक है बीडियो आइडी और सेकेंड इसको इंडेक्स रखना है ठीक है अच्छाफ यह आपका जो यू आइडी है वो नहीं आएगी बलके यूजर की यहाँ पर क्या आएगी एमेल एडरस हम यहाँ पर यूजर का सेफ करवाएंगे इसकी आइडी नहीं कर वाएंगे तक है या आइडी हां, यूजर की आइडी आ जाएगी लेकिन इसको आप लोग रिलेशन नहीं बनाएंगे इसका, रिलेशन एक का बने गए एक का, अच्छा यहां पर आपके पास आ जाएगी इसकी वीडियो आइडी और वीडियो आइडी, ठीक है, इसको आपने करा लिया, टैस् गर सब्सक्राइब रिलेशन इसलिए नहीं पणा रहां कि चाहिएुन कोई अगर योज़र की आईडी आईगी जो बीधिक के फिर मुल को सकी युजभ गर सब्टे समस्क्राइब करें। relation नहीं बनाएंगे, relation इसलिए नहीं बनाएंगे कि relation का कोई फाइडा नहीं है अगर user delete हो जाता है, खतम ہو जाता ही user तो उसके comment से उसका क्या तालूगा एडे है comment रहेगा unique user ka name घाइगा id से सब कुछ निकल आएगा नுसकी ID डिलेत नहीं होगी न? अच्छा ID अगर डिलेत हो जाएगी तो ID ID डिलेत होगी User को डिलेत चलो देखते हैं इसमें इसमें तुरो को चलो कि करना है इसको सेफ कर देते है ठीक है और कुछ सारे टेवल बन शहते है एक टेवल रहता है कौन से डिविल रहते हैं एड्मिन का डिविल रहते है एड्मिन की आईडी और एड्मिन का नेम इमेल पासवर्ड कि अच्छ आई कि अच्छ ठीक है टेबिल हमारे तमाम बन गए डिटा बेस हमारा तैयार है कोई चीज रहती है इसमें अभी क्लियर कंप्लीट है अब हमने क्या करना है एक एड्मिन के अंदर एक रिकॉर्ड हम डमी रिकॉर्ड एंड इंसर्ट करेंगे टिक है नेम मैंने दे दिया पूर एड़्ेंपल एड्मिन एक डमी रिकॉर्ड हमने एड़् किया है उसके बाद हम बाकी का काम इसमें शुरू करेंगे अपने फोर्डर में अच्छा थोड़ा सा और डिस्क्रिप्शन रखाल सी काफी एतना